मुसलमानों को एकजुट करने के लिए nitish Kumar ने बनाया बड़ा Plan. जी हाँ, आपको बता दें कि मुसलमानों को आकर्षित करने के लिए nitish Kumar और JDU ने नया Plan बनाया है। दरअसल आपको बता दें कि खालिद अनवर के दावत इफ्तार पार्टी के बाद अब बिहार में सियासी इफ्तार का दौर एक बार फिर से शुरू हो गया है। अब 7 अप्रैल को बिहार के मुख्यमंत्री nitish Kumar की इफ्तार पार्टी होगी। एक अणे मार्ग स्थित सीएम आवास पर दावत इफ्तार का आयोजन किया जाएगा। उसके अगले ही दिन यानी कि 8 अप्रैल को JDU की इफ्तार पार्टी भी होगी। दावत इफ्तार के जरिए 2024 की रणनीति भी तय की जाएगी। आपको बता दें कि JDU एमएलसी खालिद अनवर ने बताया है कि मुख्यमंत्री nitish Kumar 7 अप्रैल को इफ्तार पार्टी का आयोजन कर रहे हैं। एक अणे मार्ग स्थित सीएम आवास पर दावत इफ्तार रखी गई है। इसके ठीक अगले दिन यानी कि 8 अप्रैल को JDU की तरफ से दावत इफ्तार का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान कई और इफ्तार पार्टियां होंगी। इस इफ्तार पार्टी में हम लोग यही दुआ करते हैं कि देश को भारतीय जनता पार्टी से निजात मिले। रमजान के महीने में इफ्तार के नाम पर सियासत कैसे होती है, इसकी झलक JDU के विधान पार्षद खालिद अनवर के दावत इफ्तार में दिखी थी। JDU के एमएलसी खालिद ने अपने इफ्तार में बिहार के मुख्यमंत्री nitish Kumar को मुख्य अतिथि बनाकर बुलाया था। उनके लिए ही लाल किले जैसा मंच भी बनवाया था। मैसेज यह दिया जा रहा था कि लाल किले पर झंडा फहराने की अब की बार बारी nitish Kumar की है। JDU एमएलसी खालिद अनवर ने सोमवार को पटना के फुलवारी शरीफ में इफ्तार पार्टी का आयोजन किया था। इसमें nitish Kumar अपने खास मंत्री विजय चौधरी के साथ पहुंचे थे। इफ्तार से पहले nitish Kumar को लाल किले जैसे मंच पर बुलाकर सम्मानित किया गया। वहीं इफ्तार पार्टी को लेकर अब बिहार में सियासत गर्मा गई है और बीजेपी के लोग इसे सियासी इफ्तार कहने लगे हैं। लेकिन सही मायने में क्या है यह तो आप समझ ही सकते हैं। दरअसल आपको बता दें कि जो इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया था उसमें JDU की तरफ से एक पोस्टर लगाया गया था जिसमें कि मुख्यमंत्री nitish Kumar लाल किले के पास नजर आ रहे थे। वहीं उनके यहाँ पैच वहीं JDU एमएलसी खालिद के यहाँ भी जब मुख्यमंत्री nitish Kumar पहुंचे तो उन्हें लाल किले जैसे मंच पर बुलाया गया। इससे तो यह साफ है कि JDU दूसरी पार्टियों और लोगों को यह मैसेज देना चाहती थी कि लाल किले पर अगली बार झंडा मुख्यमंत्री nitish Kumar ही फहराएंगे। और JDU कहीं ना कहीं उस चीज़ को दिखा रही थी जो कि वह बहुत पहले से कहती आ रही है कि पीएम का फेस होंगे मुख्यमंत्री।
ऐसे में खालिद अनवर के घर पे इफ्तार पार्टी के बाद अब मुख्यमंत्री Nitish Kumar के आवास और उसके बाद JDU की तरफ से इफ्तार पार्टी का देना इस बात का संकेत देता है कि Nitish Kumar मुस्लिम को एकजुट करना चाहते हैं और मुस्लिम वोटर्स को अपनी तरफ लाना चाहते हैं और JDU पूरी तरह से 2024 के चुनाव की तैयारी में जुट चुकी है। तो इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें The India Top.